वेरी गुड इवनिंग बच्चों, वेरी गुड इवनिंग। कैसे हो सभी लोग? बढ़िया हो, अच्छे हो, बिंदास हो, झकास हो, सबको वॉइस आ रही है प्रॉपर? आई होप सबको वॉइस आ रही होगी बच्चों, सभी को वॉइस आ रही है, बहुत अच्छे से वॉइस आ रही होगी और प्रॉपर आप सुन पा रहे होंगे। Let's start cylinder part 3। तो आई होप बच्चों सभी बढ़िया होंगे। सभी लोग बढ़िया हैं, स्टार्ट करें। चलो आप सभी लोग। अच्छा बच्चों एक बात ये बताओ, हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, आप लोगों से लास्ट क्वेश्चन हो गया। चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा फटाफट आप लोग वीडियो भी शेयर कर दो बच्चों। हम लोगों ने लास्ट क्लास में क्वेश्चन डिस्कस किया था। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। हम लोगों ने water flow the rate 10 metre per second per minute cylindrical pipe, ये वाला क्वेश्चन थोड़ा अच्छा है। uh, इस तरीके से what is the being pumped out through the circular pipe whose internal diameter 7 centimetre, flow rate इतना है per second, how many litre of water, ये हो गया था। 9 नंबर आपसे डिस्कस करना है। अच्छा किसी से पंप आउट किया जाए वाटर, कितना पंप आउट निकलता है, कैसे निकलता है, ये सारी चीज़ें हम लोग अब डिस्कस करने वाले हैं आप लोगों के साथ। अच्छा आप सभी लोग मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे दुलारे बच्चों, अपने घर के सबसे प्यारे बच्चों, फटाफट इस क्वेश्चन को ट्राई करें और हाँ हो सके तो वीडियो के लिंक को शेयर कर दें। Very good evening, very good evening. आप सभी लोगों को एक चीज़ और बताने वाला हूं मैं कि आ, हम लोग आ, आप लोगों को ये भी बताने वाला हूं बच्चों कि जो हम लोग संडे को P Y Q sorry mock test discussion है, उस पर हम लोग पूरे क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं, तो आप सभी लोग उसको ज़रूर ज्वाइन करें, ठीक है।
फटाफट बता। कह रहा water being pumped through a circular pipe. देखो सर्कुलर पाइप है कैसे, ये सर्कुलर पाइप है। अब बात करते हो एक सर्कुलर पाइप की, पानी ऐसे फ्लो हो रहा है, तो इसमें कभी भी वॉल्यूम ऑफ वाटर आपसे निकाला जाए, हाउ मेनी लीटर्स, तो वॉल्यूम ऑफ वाटर, कभी भी वॉल्यूम ऑफ वाटर निकाला जाए जो होता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, हमेशा बोलते हैं area of cross section into speed into time, flow rate, flow speed into time. अभी मैं बताता हूं कैसे ये होता है। या हम दूसरे वर्ड में ऐसे बोल सकते हैं कि जो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर होता है, जैसे हमारा pi r square h, pi r square h होता है जो वॉल्यूम, तो हम एच की जगह क्या लिख देते हैं, pi r square speed into time. ये ध्यान रखना है, इस तरीके से हमें फार्मूला यूज करने होते हैं। अब एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या होता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को हम ब्लू पार्ट से बोलते हैं। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन उसका हेड पार्ट, इसे बोलते हैं एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। इतने पार्ट को हम बोलते हैं एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। क्या बोलते हैं, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को हम क्या बोलते हैं बच्चों, हमारा जो पार्ट हो गया इस तरीके से, इसे हम बोलते हैं पाई आर स्क्वायर। अब फ्लो रेट क्या होता है, जैसे हमारा कोई स्पीड है, जो ये रेट है, फ्लो रेट है, तो जैसे हमारा अब यहाँ पे पूछा वाटर बीइंग पंप्ड, एक वाटर है जो पंप्ड कर रहा है, वाटर निकाल रहा है, out through a circular pipe, circular pipe whose internal diameter 7 centimetre, तो actually two R equal to 7 centimetre है, R is what 7 by two centimetre. तो आपसे पूछा है and flow rate, flow rate का मतलब क्या है, पर सेंटीमीटर पर सेकेंड, तो इसका मतलब स्पीड ये है, स्पीड कितनी है 12 मीटर पर सेकेंड, सेंटीमीटर पर सेकेंड। अब आपसे पूछा हाउ मेनी लीटर्स, कितना वॉल्यूम है being piped out in 1 hours, तो 1 आवर में आपको पूछा है, तब वॉल्यूम कैसे निकलता है समझो कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मतलब pi r square, pi r square into speed क्या है, स्पीड इंटू टाइम, यही यूज करेंगे। कभी भी ध्यान रखना फ्लो रेट वाले में यही फार्मूला यूज होता है, समझ गए ना। हमने पाई 22/7, बेटा आर की वैल्यू क्या है, r is what 7 by two diameter दे रखा था, स्क्वायर है हम दो बार लिखेंगे। स्पीड क्या है बेटा 12 सेंटीमीटर पर सेकंड। अच्छा टाइम भी हमारा सेकंड में आएगा, तो टाइम हमारा जैसे टी वन आवर, वन आवर में कितने सेकंड होते हैं, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड, क्या ऐसे लिखेंगे? तो हमारा ये मीटर पर सेकंड है, सेंटीमीटर पर सेकंड, और सारा सेंटीमीटर में है कि नहीं ये भी देखना है। तो सेंटीमीटर पर सेकंड है तो हमारा थर्टी सिक्स आवर टाइम, क्या हम थर्टी सिक्स सेकंड लिखेंगे? क्या ये सबको समझ में आया कि नहीं? समझ में आया कि नहीं बेटा? मैंने पाई की वैल्यू रखी, आर की वैल्यू रखी, स्पीड हमारा मीटर पर सेकंड है, हमने स्पीड जो क्वेश्चन में गिवन है मीटर पर सेकंड है। अब हम टाइम को सेकंड में रखेंगे क्योंकि आपको वन आवर में पूछा है, तो टाइम को हम क्या लिखेंगे? समझ गए ना, हम क्या लिखेंगे? समझ में आया? थर्टी सिक्स हंड्रेड। अब नाउ हम सॉल्व कर लेंगे, हमारा सेंटीमीटर क्यूब आएगा, ध्यान रखना ये वॉल्यूम हमारा सेंटीमीटर क्यूब आएगा। इतनी बात क्लियर है? अच्छा, हमें एक चीज और पता है, वन लीटर इक्वल टू कितना होता है? वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। कितने लोगों को पता है ये बात? अब मुझे लीटर में चाहिए तो मैं थाउजेंड लीटर को सेंटीमीटर क्यूब आएगा, समझ में आ गया कि नहीं? समझ गए ना? देखो बेटा, हमने देखा volume of water, area of cross section into speed into time. Area of cross section front of pipe, जैसे आपसे बोला जाए इस पेन का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या है, तो ये फ्रंट पार्ट है। अभी हमने इसको सॉल्व करते हैं, हम यहाँ से सेवन से सेवन कट करते हैं, टू से इलेवन कट करते हैं, ये सिक्स आ जाएगा। समझ में आया कि नहीं? बोलो बच्चों, सबको इतनी बात क्लियर है कि नहीं? सेवन पाई टू बेटा डायमीटर है ना, internal diameter, whose internal diameter, तो two R equal to seven है, तो R equal to seven by two. समझ में आया कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। इतनी बात सबको क्लियर है? क्लियर है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। सबको क्लियर है? बोलो बच्चों। अब हम इसे सॉल्व करते हैं, इतना हमारा कितना सेंटीमीटर क्यूब आता है, तो हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ गया, seventy seven into six into thirty six thousand. इसे मल्टीप्लाई करो, eleven into seven seventy seven, तो इसको हम मल्टीप्लाई करें कितना आ गया, twenty seven seven two into thirty six thousand thirty six hundred centimetre cube. क्या सेवन, ठीक है, यही आएगा। इतनी बात क्लियर है कि नहीं बच्चों? बोलो हाँ कि ना।
two seven seven two. सबको क्लियर है इतनी बात या नहीं बच्चों? बोलो हाँ कि ना। सबको क्लियर है या इसका मल्टीप्लाई करो? क्लियर है कि नहीं? अभी यहाँ तक क्लियर है कि नहीं? बोलो बच्चों, बोलो बच्चों, बोलो, यहाँ तक सबको क्लियर है ना? मैंने कैसे किया, pi r square h into a into this, समझ में आ रहा है कि नहीं? पहले बताओ। स्पीड हमने जो लिखी है कितनी है? ट्वेल्व मीटर पर सेकंड है, सेंटीमीटर पर सेकंड। आप ऐसे भी कर सकते हो, सेवन से सेवन कट गया, टू से इलेवन कट गया, टू से सिक्स आ गया। आप इसे मल्टीप्लाई करोगे seventy seven into six, four six two आएगा, sorry four six two into thirty six hundred centimetre के। फिर इसे थर्टी सिक्स हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ गया? थर्टी सिक्स हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे one six six three two double zero centimetre cube. बेटा लीटर निकालना है तो थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा, थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा, तो थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो one six six three two double zero divide by thousand litre. इसे डिवाइड करेंगे टू जीरो तो हमारा आ गया one six six three point two litre. हमने थाउजेंड से क्यों डिवाइड किया? लीटर में चेंज करने के लिए। अभी क्लियर है? तो ध्यान रखना वाटर फ्लो रेट का हमारा यही कंसेप्ट लगेगा। अभी क्लियर है सबको? वेरी गुड इवनिंग, आप सबको समझ में आ गया, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। सभी को क्लियर है बच्चों? क्लियर है ना? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो इसे ट्राई करो। दूसरा क्वेश्चन सेम है।
दूसरा क्वेश्चन सेम है, कह रहा है water flow through a cylindrical pipe whose radius 7 centimetre 5 metre per second speed empty at the tank fill empty water tank height 1.54 metre and the area of the base square metre. आपको water flow through cylindrical pipe whose radius इतना, द टाइम, टाइम बताना है कितना टाइम लगेगा। एक्चुअली एक पाइप है, क्वेश्चन को ऐसे समझिए, एक सिलेंड्रिकल पाइप है, जैसे एक क्यूबाइडल क्या है हाइट ये है, एक क्यूबाइडल पाइप है, ऐसे टैंक बना है, ऐसे टैंक बना है, इसको एम्प्टी है, इसको फिल कर रहा है एक सिलेंड्रिकल पाइप, ऐसे पाइप कोई लगा है सिलेंड्रिकल, तो सिलेंड्रिकल पाइप इस टैंक को फिल करने में कितना टाइम लगेगा, क्वेश्चन ये है आपसे। तो हमें इस इस पाइप से निकला वाटर का वॉल्यूम इक्वल टू टैंक का वॉल्यूम ही तो निकलेंगे, तो टैंक का वॉल्यूम क्या आएगा, volume of water tank, volume of water tank क्या आएगा, volume of water tank base three into five, height कितना है, equal to volume of volume of water, water pipe के थ्रू फ्लो हो रहा है तो हम ऐसे लिखेंगे pi r square into speed into time, h की जगह स्पीड इंटू टाइम, कभी भी फ्लो रेट वाला ऐसे ही लिखेंगे। क्लियर है? अब देखो यहाँ पे मैं इसको सॉल्व करता हूँ, यहाँ पे पाई की वैल्यू रखता हूँ twenty two by seven, R की वैल्यू क्या है बेटा, रेडियस सेवन है, अच्छा फाइव मीटर है, सेंटीमीटर इसको मीटर में बदलना पड़ेगा, तो बेसिकली हमारा कितना है रेडियस कितना, सेवन इंटू सेवन स्पीड फाइव सेंटीमीटर बदलना पड़ेगा तो इसे हम लिखेंगे क्योंकि मीटर पर सेकंड है और टी हमारा सेकंड में आएगा क्योंकि हमारा सेकंड है, सेंटीमीटर में बदला क्योंकि सेंटीमीटर है, और ये भी सारे सेंटीमीटर स्क्वायर मीटर है, ये भी क्या है, मीटर है। तो एक काम करते हैं कि हम आ, सेंटीमीटर को ही मीटर में बदलने ज़्यादा अच्छा है, तो हम क्यों सबको सेंटीमीटर में बदलें, सारी यूनिट सेम रखते हैं ना, इसको मीटर में ही रहते हैं, मीटर इंटू टी। तो सेवन बाई हम क्या लिखेंगे, हंड्रेड कर सकते हैं ना भाई, एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, तो हंड्रेड सेंटीमीटर, तो सेवन सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, सेवन सेंटीमीटर को हमने मीटर में बदला। अभी क्लियर है। अब यहाँ से मेरा टी नहीं आ जाएगा, we need to find the T, T हम सॉल्व कर सकते हैं, इसे सॉल्व करते हैं, हम टी की वैल्यू निकालते हैं, तो three into five into one point five four upon, बेटा देखो सेवन ऊपर जाएगा तो हम सेवन इधर आ जाएगा और नीचे ट्वेंटी टू इंटू हंड्रेड, नीचे क्या आएगा सेवन इंटू हंड्रेड क्या आ जाएगा seven into five equal to T आ जाएगा। क्या यही आएगा? हम सॉल्व करते हैं। और बेटा देखो सेवन से सेवन कैंसिल आउट, अभी और कुछ कटेगा नहीं कटेगा, तो हमारा ये शायद कट रहा है ना, इसे हम कट करते हैं, जैसे हम पॉइंट हटाते हैं तो पॉइंट से दो जीरो नीचे आएंगे हंड्रेड, ये हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल आउट। अच्छा इसे कट करते हैं तो सेवन टाइम्स आएगा और ये सेवन से सेवन कट गया। अभी फाइव ये कट रहा है तो फाइव से फाइव कट गया। अब बेटा थ्री इंटू हंड्रेड तो क्या थ्री हंड्रेड सेकेंड आ गया टी, हमारा टी सेकेंड में था तो थ्री हंड्रेड सेकेंड। क्या क्लियर हुआ? थ्री हंड्रेड सेकेंड समझ में आया? हमने पूरा सॉल्व कर दिया। अभी समझ में आया? बोलो बच्चों, थ्री हंड्रेड सेकेंड हमारा आंसर आ गया। अभी क्लियर है सबको? बोलो बच्चों। आपको ध्यान रखना है कभी भी कोई भी वाटर टैंक जैसे ऐसे निकला हुआ है, किसी भी फ्लो रेट, किसी भी सिलेंड्रिकल पाइप से यदि कोई वाटर जा रहा है, वाटर का वॉल्यूम क्या होगा, तो आप फ्लो रेट इंटू, ध्यान रखना क्या लिखोगे, area of cross section pi r square into speed into time. Speed is the flow rate of water, time is the कितने टाइम तक फ्लो रेट हुआ। क्लियर है? समझ गया गया? विष्णु सिंह तुम्हें क्या पूछना है ये बताओ, री एक्सप्लेन नहीं, मेरे को ये बताओ पूछना क्या है, क्या डाउट है?
डाउट बोलो बेटा। बस हमने जो इस सिलेंड्रिकल पाइप से वाटर आया, इस वाटर का वॉल्यूम और इस टैंक का वॉल्यूम दोनों के वॉल्यूम को इक्वल कर दिया है। समझ गया ना? समझ में आया? समझ में आया कि नहीं दोनों को वॉल्यूम? इसे ट्राई करो। अक्टूबर फर्स्ट वीक में आ जाएगा रिजल्ट। इसे ट्राई करो। हाँ, क्वेश्चन टाइम ही निकालना था, केवल टाइम ही निकालना था क्वेश्चन में। इसे ट्राई करो, सेम है ये, थोड़ा सा रुको, पहले इसको ट्राई करो, इस सिस्टम से है। सभी लोग ट्राई करो, सब लोग ट्राई करो।
चलो इसको मैं आपको बताता हूँ कि water flowing rate three kilometre per through a pipe centimetre, अच्छा किलोमीटर को सेंटीमीटर में भी बदलना है, तो अभी कह रहा है कि internal diameter circular radius metre ये and depth is two metre, how much time, ये अच्छा क्वेश्चन है। वाटर इज फ्लोइंग रेट इतना है, थ्रू अ सर्कुलर पाइप इतना है, internal diameter of a circular cistern ten centimetre, depth is two metre, how much time, time पूछा है। फिर वही एक सिलेंड्रिकल कोई सिस्टर्न है, सिस्टर्न का मतलब होता है टंकी, उसमें कोई एक पाइप ऐसे लगा है, वो भी सिलेंड्रिकल है, तो ये पाइप ये पाइप कितना टाइम लेगा इस सिस्टर्न को फिल करने में, दैट्स अ क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन समझ में आया कि सिलेंड्रिकल एक कोई टैंक है, सिस्टर्न है, उसमें एक सिस्टर्न पाइप है, पाइप है सॉरी एक पाइप है, जो पाइप का फ्लो रेट है उससे टाइम कितना लगेगा, बोलो बेटा। तो अब देखो हमें इसका वॉल्यूम और वाटर का वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ सिस्टर्न, अच्छा टू मीटर डेप्थ है, टेन मीटर डायमीटर है, तो एक्चुअली इसका मुझे निकालना पड़ेगा यहाँ पे two pi pi r square h और इक्वल टू मुझे इसका वॉल्यूम ऑफ वाटर तो पाई स्मॉल आर स्क्वायर, अच्छा एच की जगह स्पीड इंटू टाइम लिखना पड़ेगा। क्या समझ में आया, क्लियर हुआ? अब मैं इसको सॉल्व करता हूं। पाई, अच्छा टू कैपिटल आर ये डायमीटर थी, तो कैपिटल आर क्या फाइव मीटर हुई, five into five into H हमें कितना है two metre depth equal to pi, R की वैल्यू कितनी रखी, अच्छा मीटर है इसको सेंटीमीटर में बदलना पड़ेगा, स्पीड क्या है, किलोमीटर है, इसको भी मीटर बदलो तो वन थाउजेंड इंटू टी। यदि five into five into two upon zero point two zero point two into three into one thousand और इक्वल टू आपको टी लिखना था। ऐसे कर सकते हैं। सेंटीमीटर को मतलब मीटर में बदला है, ठीक है ना। अच्छा, टाइम आपका आवर में आएगा बच्चों, ध्यान रखना। अब मैं इसे डिवाइड करता हूँ तो देखो पॉइंट जीरो, फिर पॉइंट हटाऊंगा zero, two zero two zero cancel. अब मेरा एक तरीके से देखा जाए तो टू से टू कैंसिल, फाइव टू ज़ा, तो मैं ऐसे लिखूंगा कि five upon two four three twelve, twelve आ जाएगा, five upon twelve hour. Minute में चेंज करूंगा five upon twelve into sixty minute, इसे आ, कितना आएगा twenty five minute, twenty five minute आपका आंसर आएगा। ट्वेंटी सेंटीमीटर डायमीटर है क्या? ओके, तो फिर टू से डिवाइड करना पड़ेगा ना बच्चों, ये वन वन हो जाएगा बेटा, इसे वन वन कर लेना तो मिस्टेक फिर आंसर चेंज होगा। इसे हम वन वन कर लेंगे तो five into five into two upon zero point one into zero point one into three into one thousand equal to T आएगा बच्चों। यहाँ से सॉल्व कर लेते हैं ना, थ्री इंटू वन थाउजेंड, ठीक है। जीरो आ गया, पॉइंट हटाया जीरो आ गया, हमने इधर कट किया कितना आ गया दो जीरो दो जीरो कैंसिल। हम इधर से कट करते हैं फाइव टू ज़ा टेन, टू से टू कैंसिल, तो फाइव अपॉन थ्री आ गया बेटा टी आवर। फाइव अपॉन थ्री को यदि मिनट में बदलेंगे तो कितना आ जाएगा, कितना आ गया? Hundred minute. T equal to कितना आ गया? हंड्रेड मिनट। क्लियर है? तब आपका हंड्रेड मिनट आएगा। या one hour forty minute is the right answer. One hour forty minute भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अभी क्लियर हुआ? इसे ट्राई करो, एक फोल्डिंग वाला कंसेप्ट। बेटा डायमीटर इसलिए टू से डिवाइड किया, विष्णु सिंह, विष्णु सिंह डायमीटर इसलिए हमने डिवाइड किया टू से, जीरो पॉइंट टू को टू से डिवाइड करेंगे, डायमीटर है रेडियस बनाने के लिए टू से डिवाइड करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चलो अच्छा आपको ये फोल्डिंग वाला है। A rectangular pipe sheet dimension 22 12 centimeter. A rectangular paper sheet dimension 22 centimeter, ये लेंथ हो गया, एंड हाइट कितना है 12 सेंटीमीटर। ठीक है। The rectangular paper sheet dimension 22 centimeter, 12 centimeter folded up from a cylindrical. इसको यदि मैं इस तरीके से फोल्ड करता हूँ, यदि इसको ऐसे फोल्ड करता हूँ ऐसे, तो ये सिलेंडर बनाएगा। तो बच्चों आपको पता है कि ये 2 pi r equal to 22, 2 into 22 by 7 into r equal to 22, 2 से 2 कट गया तो आर की वैल्यू क्या सेवन बाई टू आएगा। बोलो हाँ कि ना, क्लियर है कि नहीं? अब वॉल्यूम आपसे पूछा है, वॉल्यूम इक्वल टू क्या है, पाई आर स्क्वायर एच। क्या हम ऐसे यूज करेंगे बच्चों? बोलो हाँ कि ना, बोलो बच्चों, क्या हम पाई आर स्क्वायर एच यूज करेंगे? Now pi r square h हमारा वॉल्यूम ये है, तो आर की वैल्यू बेटा क्या है, वॉल्यूम इक्वल टू पाई। ये हमने कंसेप्ट सिखाया था। आर की वैल्यू क्या रखेंगे, seven by two, seven by two. H is what, तो एच तो हमारा 12 रहेगा ना बच्चों, ये 12 था, तो now we will put 12, cancel out, ये 6 आ जाएगा और ये कितना आ गया 154, इसे 3 करेंगे इंटू 3, बोलो बच्चों। 462 के आपका आंसर होगा। क्या क्लियर है कि नहीं बोलो हाँ कि ना? क्लियर है? बोलो बच्चों सभी लोग। Are of the radius इधर से निकालोगे ना सेवन बाई टू। अच्छा इसे ट्राई करो, इसे ट्राई करिए। Sir is the homework question, आप क्या चाहते हो होमवर्क दें क्या करें? सभी लोग इसे ट्राई करिएगा और होमवर्क क्वेश्चन है, आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। कमेंट ध्यान रखिएगा, ये रिवॉल्विंग है नॉट अ रोटेटिंग। तो रिवॉल्विंग में आप ऐसे करोगे, जैसे ये रेक्टेंगल है, इसको रिवॉल्व करोगे, रिवॉल्व करोगे, समझ गए ना?
रिवॉल्व करोगे, क्या करोगे, रिवॉल्व करोगे। तो ऐसे रेक्टेंगल है, ऐसे आप इसको ऐसे रिवॉल्व करोगे तो r इक्वल टू सेवन आएगा, h इक्वल टू फोर आएगा। वॉल्यूम निकाल लेना, क्योंकि ये, ये आप ऐसे रिवॉल्व करके बनाओगे सिलेंडर, समझ गए ना, ऐसे रिवॉल्व करके बनाओगे, समझ गए ना। होमवर्क क्वेश्चन है ये, आपको आप ट्राई करिएगा, आप सब लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच, जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।